यह गाईस आप अल्ली एड देखकर ही रिवेन्यू जनरीट कर सकते हैं आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे काफी एड वॉल में हमारे एड देखने के लिए हैं अब जैसे यह 35 सेकंड का एड है अगर आप इस एड को फुल वॉच करते हैं तो आपको यहाँ पे मिलेगा 0.57 अगर हम इसे इंडियन करेंसी में कनवर्ड करें तो आप लाइफ देख सकते हैं यहाँ पे हमें 43.27 इंडिय एड को अगर हम इतने रुपीज से कनवर्ड करें 43.27 से तो आपका यहाँ से हो जाता है 300 प्लस कुछ ठीक है तो काफी अच्छी अर्निंग अपॉर्चनेटी और एक बार जब आप यह एड फिनिस कर लेते हैं तो दुबारा से फिर से इस से जादा एड आपको यहाँ पे भी कर सकते हैं आपको स्टार्टिंग पूइंट पूरा बदा दिया इसलिए डीकार यहाँ पर देकि अधल ऑपते होगे minimum payout यहां पे 100 डॉलर दोस्तों यहां पे आपको 100 डॉलर चुटगियों में हो जाएंगे विकोस आपको 10 डॉलर इंस्टंटली मिलेंगे जैसे ही मैं आपको अभी लाइव यहां पे करके दिखाऊंगे कि 10 डॉलर आपको इंस्टंटली कैसे लेने हैं ठीके तो 10 डॉलर तो आपको यहां पे मिल जाएंगे अब बचे उसी डेश्बोर पर मैं आपको यहां पर बताऊंगे किस तरीके से आप लोगों ने अच्छे से रिवेनु जहां पर जनरेट करना है और दोस्तों किस तरीके से आपको 10 डॉलर यहां पर इंस्टंटली मिल सकते हैं और अगर आपका पेपल का अकाउंट नहीं बनाया तो ब क्लिक करने पेपल एक इंडियन करेंसी एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको डॉलर करके आपके बैंक अकॉंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है यहां पर आपको इंडिवीडियल एकॉंट सेलेक्ट करने देन नेक्स्ट पर क्लिक करने अगर आपके पास ले जाएगे ठीक है तो आपको यहां पर अपना नंबर डाला है नेक्स्ट करना है सिंपल सा कुछ डिटेल्स मांगेगा यह एंड के वाइसी करना है एंड आपको एक अपनी कोई प्रामरी बैंक यहां पर एड कर देनी है जहां पर यहां से जो अर्णिंग होगी वह आपक होगे तो यहां पर आपको लाइफ पेमेंट्स का ओप्सन सो हो जाएगा डिस्पेले पर ही अगर आप इसे स्क्रॉल करते हो नीचे जाओगे तो आप यहां पर बहुत सारी स्क्रीन सोट पेपल के देख पाओगे फॉर एक्जामपल यहां पर देखिए इनकी इनिशेट आपके बैंक एकाउंट में हो जाएगा अब गई सिंपल से क्या करते हैं लौग इन प्रॉसेस जान लेते हैं इसके लिए आप लोग ने क्या करना है साइन अप बाले ऑप्सन पर क्लिक करना है यहां पर सर्वर के एक्वाडिंग आई से आपको रजिस्टेशन क पड़ेगी make sure आपको यहां पे अपनी personal email id ही mention करनी है तो मैं यहां पे for example के लिए एक temp mail को यहां पे receive कर लेता हूँ and just आपको दिखाने के लिए तो यहां पे मैं temp mail का use करूँगा but आप लोग guys अपनी personal email id ही यहां पे use करें तो यहां पे simple से मैंने copy paste कर दिया and then आपको यहां पे एक random सा password भी create कर लेना है जिसमें special character and numerical character भी mention हूँ अब यहां पे आपको अपनी date of birth भी mention कर देनी है for example यहां पे मैंने date of birth भी कर दी and then यहां पे makes your guys देख लें आपके जो server है वो three पे यहां पे mention है simple से आपको I am not robot पे क्लिक करना है and then आपको sign up पे क्लिक कर देना यहां पे आपको थोड़ा सा wait करना है अगर यहां पे step का कोई error आई email taken but guys यहां पे मेरे case में step का step का error face इसलिए हो रहा है because यहां पे यह वाला जो email आईडी है वो already किसी ने use कर लिया है तो मैं यहां पे refresh करके कोई दूसरा email आईडी भी use कर जकता हूं तो दोस्तों यह temp mail का use आप ऐसे कर सकते कि काफी email account यहां पे temp mail से उठाकर and then आप दिन में काफी बार वहां पे add अलग temp mail से अगर आप login करोगे sign up करोगे तो काफी ads भी आपको अलग लग देखने को मिल जाते हैं उससे guys होगा यह कि एक ही bank account या फिर कहलो एक ही PayPal account आप अलग लग जो भी account बनाओगे वो link करके and then काफी add आपको वहां से देखने को मिलेंगे और जब add काफी देखने को मिलेंगे तो दोस्तो आपकी revenue भी काफी बनेगी तो यहाँ पे मैंने ये वाला email id mention कर दिया है and then यहाँ पे फिर से वही random सा password चूज करना है and then sign up करने लाएं नेक से और गए जितने भी email id से आप login करो उन सबका details एक notepad की file में आपको रखना है तो यहाँ पे दोस्तो login हम हो चुके है अब दोस्तो मैंने आपको 100 का bonus तो पहली दिखा दिया है 100 minimum bid dollar payout criteria है आपको 90 डॉलर और अचीव यहाँ पे करना है so $10 यहाँ पे हमारे हो चुके है अब आप scroll करते जब नीचे आओगी तो यहाँ पे आपको 5 ad already देखने को मिल जाते हैं और दोस्तो अगर आप अलग-अलग temp mail से use करके अलग-अलग platform अलग-अलग id बनाते हो तो दोस्तो काफी यहाँ पे add आपको हर एक sign up हर एक sign up पे आपको $10 का आप तो bonus मिलेगा ही मिलेगा and ads भी जादा से जादा देखने को मिलेंगे जिससे revenue भी जादा बनेगी तो यह ता guys एक secret matter जिसका use करके आप एक से जादा dashboard या फिर कहलो एक से जादा ाइडिस बना सकते हैं और वहाँ से जादा से जादा revenue भी earn कर सकत हैं सो अब आप लोगने क्या करना है यहां पर simple से complete वाले option पर click करना है यहां पर थोड़ा सामे बेट करना है ठीके जब आप थोड़ा वेट करोगी तो यहां पर देखिए please wait 33 seconds यहां पर second running होगी and then आपको यहां पर इस वाले platform पर stop होना है almost जब तक यह वाले seconds हो है वो एक scroll करते हुए भी आपको नीचे आना है जिससे इस platform को detect लग सके कि हाँ यह जो add है वो पूरा scroll करकी देखा गया है तो आप यहां पर makes your last तक scroll करते हुए पूरा add को देखें and जैसे ही यहां पर आपके countdown जो है वो finish हो जाए simple से आपको skip क्लिक कर देना है जैसे ही आप यहां पर skip क्लिक करोगे तो यहां पर देखिए हमारे पहले थे 10 डॉलर अब आप देख पा रहे हैं हमारे हो गई है 10.57 डॉलर that means हमने अभी अभी जो add देखा था उसका revenue भी इसमें add हो चुका है अब यहां पर देखिए हमारे only four add देखने को रह गई है ठीक है तो आप यह mobile पर भी स अगर तो काफी अच्छी बात है वहां पर सब कुछ बहुत जल्दी जल्दी हो जाएगा अगर आपके पास phone है तो वही वही वर्क आपको 5-10 minute late में होगा ठीक है तो आप दोनों पर कर सकते हैं कोई issue वाली बात नहीं है अब आप लोगों ने यहां पर देखिए four add जैसे र होंगी तो गाइस hundred dollar तो आपके यह bonus के मिल जाएंगी और दोस्तों जो आपके यह वाले मिलेंगे किसी में 62 dollars किसी में 0.46 dollar किसी में 0.54 dollar तो आपको यह भी गाइस 5 dollar हर एक 10 ID जो आप login करोगी तो उसमें almost होती है 50 ads जो कि गाइस यह वाले कि गाइस बेहत ज्यादा useful होंगे और अच्छी खासी डिवेन भी आप भी जन्रेट होगी सो मेक सियर गैस यह वाली वीडियो आपको बहुत ज्यादा अच्छी लगे होगी और अगर दोस्तों अब भी तक अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज है कर देना विकोज यहां पे आपको नेक्स वीडियो में एक और किसी इंट्रेस्टिंग और इजी अर्निंग रिलेटेड टिप्स के साथ तब तक के लिए जैहिंद और हाँ दोस्तों हमेशा लर्न करते रहें अर्निंग ओटोमेटिकली स्टार्ट होने लग जाएगी